वेलो गाइज, वेल्कम बैक टो मा यूटूब चैनल एंड्डॉइड अंसी Samsung Galaxy Note 7 explosion के वारे में आप लोगों को पता ही होगा कि किस तर से Samsung Galaxy Note 7 जोगों ब्लास्ट होड़ा था काफी जदा ब्लास्ट होने के वज़े से जिन लोगों के पास भी Samsung Galaxy Note 7 होता था उन्हें plane पे चरने के लिए नहीं दिया जाता था तो लास्ट इस Samsung ने अपने सारे कस्टमर से Samsung Galaxy Note 7 को वापस ले लिया त्यांपे एक news सामने निकल का है कि Oppo का एक brand new smartphone जोई ये भी ब्लास्ट होड़ा है ये smartphone जो है यहाँ पे सामने निकल के नहीं है कि वो Oppo का कौन सा smartphone जो ब्लास्ट हुआ है यहाँ पे एक news सामने निकल का है कि इमरान नाम का एक जो लड़का है ये 18 साल का है और ये accident हैदराबाद में हुआ है ये लड़का अपने front pocket में Oppo का ये phone लेकर के two wheeler से कहीं गूमने के लिए जा रहा था accidentally जो ये smartphone ब्लास्ट हो गया और जो इमरान है ये road पे गिर गया और इसके हाथ में और पर में काफी ज़दा जो है वो चोट लग गया है तो जिन लोग पास भी Oppo का कोई भी brand new smartphone है तो वो लोग अपने काफी ज़दा सचेत हो जाओ वो अपने phone को काफी टाइम अपने पास में मत रखो अपने phone को side में रखो अगर आप रात में सोने भी जाते हो तो अपने phone को table परक दो और bed पर आके सो जाओ और कोई भी other brand भी आपके smartphone है अगर आपके पास है तो यह accident किसी के भी साथ हो सकता है रात में सोने थे हैं पहले आप अपने smartphone को use करने के बाद अपने phone को table परक दो और फिर जाके अपने bed पर सो जाओ क्योंकि यह accident कोई भी smartphone के साथ हो सकता है तो इस वीडियो में इतना ही आ भी OPPO का नया smartphone उन लोगों को जो से जोर इस वीडियो को शेर कर दिया फिर में मैंल था एक नियू और एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहें द वांदे मातराम थांक्यों फॉर वाचिंग इस वीडियो